नमस्कार दोस्तों, Technical jugaad Hindi channel की एक नई वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राज और आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास ये दो तरह की डोब लाइट हैं कलर वाली। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको इन्हीं डोब लाइट के बारे में बताने वाला हूं कि दोनों लाइट के अंदर क्या फ़र्क है, कौन सी लाइट ज़्यादा अच्छी है, कौन सी आपको लेनी चाहिए, कौन सी नहीं लेनी चाहिए, मुझे कितने रुपए की मिली है, ये सारी बातें मैं आज की वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को भैया आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये जो डोब लाइट है ना कलर वाली, ये मार्केट में बहुत ज़्यादा आजकल के टाइम पे बिक रही है, क्योंकि कारण ये है कि जैसे कि आपको पता ही है कि दिवाली आने वाली है और दिवाली के टाइम पे सभी लोग अपने घर की सजावट रंग बिरंगी लाइटों से ही करते हैं। तो ऐसे में ये जो कलर वाली डोब लाइट है ये भी मार्केट में बहुत बिक रही है और इसके बने बनाए बल्ब भी मार्केट में बहुत ज्यादा बिक रहे हैं। अब यहाँ पे जैसे कि मेरे पास दो तरह की डोब लाइट है, एक तो ऑटोमेटिक जो कलर चेंज होते हैं और एक है जो सिंपल वाली जिसके अंदर हमें मैनुअली कलर को चेंज करना पड़ेगा। वो कैसे चेंज होगा वो भी मैं आगे चल के आपको फुल प्रैक्टिकली दोनों के अंदर दिखाऊंगा। तो यहाँ पे पहले हम इस सिंपल वाली कलर डोब लाइट को देखते हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाना चाहूंगा। तो ये देख लो आप, कुछ इस तरीके की ये हमारी डोब लाइट है। इसके अंदर अगर हम इस एसएमडी को देखते हैं तो यहाँ पे हमें सिर्फ दो ही कलर वाली एसएमडी दिखाई देती है, जबकि इसके अंदर हमारे तीन कलर की लाइट जलती है। और यहाँ पे हमारा एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी लगा है, कुछ यहाँ पे रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, यहाँ पे हमारी लाइट आईसी लगी है। और ये देखिए एन और एल ये जो पॉइंट दे रखे हैं, यहाँ पे हमें डायरेक्ट एसी वाली वायर को यहाँ पे जोड़ना है, क्योंकि ये लाइट हमारे डायरेक्ट एसी वोल्टेज पे काम करती है। इसके अंदर आपको अलग से कोई ड्राइवर वगैरह जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। वहीं अगर हम इस वाली ऑटोमेटिक डोब लाइट को देखते हैं तो इसी तो इसके अंदर आप देख सकते हो कि हमें दूर से ही इसके अंदर तीन तरह की एसएमडी दिखाई दे रही है। आप देख सकते हो तीन कलर की इसके अंदर एसएमडी है, जबकि सिंपल वाले के अंदर सिर्फ हमें दो कलर वाली एसएमडी दिखाई दे रही है। उसके अलावा ये देखिए इसके अंदर हमारा एक कैपेसिटर भी एक्स्ट्रा लगा हुआ है, वन यू एफ चार सौ वोल्टेज का कैपेसिटर लगा है। और यहाँ पे देखिए छोटे छोटे हमारे ब्रिज रेक्टिफायर लगे हैं, यहाँ पे एक बड़ा वाला ब्रिज रेक्टिफायर लगा है। उसके बाद हमारी लाइट आईसी लगी है और यहाँ पे रेजिस्टेंस वगैरह लगे हुए हैं। तो इसके अंदर भी हमें सेम उसी तरीके से सप्लाई की वायर को जोड़ना है। ये देखिए यहाँ पे दो पॉइंट दे रखे हैं एल और एन, तो यहीं पे हमें डायरेक्ट एसी वाली वायर को यहाँ पे जोड़ देना है। तो चलिए ये तो हमने देख लिया कि किस तरीके से ये लाइट हमें नज़दीक से दिखाई देती है। तो अब हम क्या करते हैं, एक एक करके आपको चेक भी कराते हैं कि इस, इसको सप्लाई देके कि ये किस तरीके से इसके अंदर जो कलर है वो किस तरीके से बनते हैं। तो चलिए मैं एक बार अपना सीरीज टेस्टिंग लैंप ले लेता हूँ। और ये मेरा टेस्टिंग लैंप है, इसकी मदद से हम इसको चेक करेंगे, देखेंगे कि कैसी इसकी क्वालिटी है, कैसे ये काम करता है।
तो मैंने इसको सॉकेट में लगा दिया और ये बटन को ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे अब एक बार हम अपने टेस्टिंग लैंप को देख लेते हैं तो ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। तो अब हम एक लाइट को जला के देखते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इनमें से एक लाइट को निकाल लेता हूँ इस तरीके से और इसको साइड में रखता हूँ। तो यहाँ पे उसी एल और एन पॉइंट पे हमें वायर को टच करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एल और एन वाले पॉइंट पे टच कर रहे हैं, ये देखिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, ये तो मेरा हाथ हिल रहा है इस पे लगाने पे। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इसको यहीं पे सोल्ड कर लेता हूँ ताकि मैं अच्छे से आपको दिखा सकूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने डायरेक्ट इस सीरीज़ लैम्प की वायर को जोड़ दिया है, क्योंकि अब मेरा हाथ फ्री हो जाएगा तो मैं अच्छे से आपको दिखा सकूँगा। तो मैं ये लाइट को ऑन कर रहा हूँ और अपनी लाइट को बंद कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये लाल रंग की लाइट जल रही है और पूरा का पूरा एरिया हमारा लाल रंग का हो गया। अब इसके अंदर क्या है कि ये ऑटोमेटिक कलर इसके अंदर चेंज नहीं होते, जैसे कि अगर आपको इसका दूसरा कलर चेंज करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, बटन को बंद करके दोबारा से लाइट को ऑन करना पड़ेगा। तो ये देखिए, मैं लाइट को बंद कर रहा हूँ, ये बंद कर दिया और दोबारा से मैं चालू कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब जो इसकी लाइट की रोशनी है वो हमारी गुलाबी कलर की हो गई, आप खुद देख सकते हो। अब ये सारी लाइट हमारी गुलाबी कलर में जल रही है। अब उसके बाद देखिए, इसको मैं बटन को फिर से बंद करता हूँ और फिर से इसको ऑन करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीसरी बार में ये जो है लाइट हमारी नीले कलर की इसके अंदर जल रही है। तो इस तरीके से इसके अंदर हमारे तीन कलर हैं। देखिए, मैं दोबारा से लाइट को बंद करता हूँ, फिर जलाता हूँ, फिर लाल होगी। तो इस लाइट के अंदर हमारे जो टोटल कलर हैं वो तीन कलर हैं और इसके अंदर आपको बटन को बंद करके ही कलर को चेंज करना पड़ेगा। इसके अंदर ऑटोमेटिक हमारे कलर चेंज नहीं होते। तो ये तो है हमारी सिंपल वाली कलर वाली डोब लाइट। अब हम इसके अंदर वायर को जोड़ के देखते हैं कि ये जो हमारी ऑटोमेटिक कलर वाली डोब लाइट है, इसके अंदर क्या सिस्टम है। तो मैं फटाफट इस वायर को हटा के इसके अंदर जोड़ लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसके अंदर वायर को सोल्ड कर दिया। आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने वायर को सोल्ड किया है। अब यहाँ पे हम इसको सप्लाई दे के देखते हैं कि ये जो ऑटोमेटिक वाली डोब लाइट है ये किस तरीके से काम करती है। तो यहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ और सप्लाई को ऑन करता हूँ। तो ये मैंने ऑन कर दिया। अब इस मेन लाइट को मैं बंद करता हूँ। तो आप देख सकते हो कि अभी जो हमारी लाइट जल रही है वो कुछ व्हाइट कलर की है और हल्का सा नीलापन भी है उसके अंदर, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इस बटन को दोबारा से बंद करके दोबारा से ऑन करते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, जैसे मैंने बटन को ऑन करके दोबारा से चालू किया तो यहाँ पे ऑटोमेटिक हमारे कलर चेंज हो रहे हैं। ये देख लो, मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं कर रहा, अपने आप ही चेंज हो रहा है। कहीं आप सोचो कि मैं पीछे से बंद कर रहा हूँ, ये देख लो मेरे दोनों हाथ फ्री हैं। तो यहाँ पे ये जो लाइट है ना, ये ऑटोमेटिक कलर चेंज हो रहे हैं, इसके अंदर हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और इसके अंदर ये जो हमारी पहले वाली जो डोब लाइट थी उसके अंदर टोटल हमारे तीन कलर थे, इसके अंदर हमारे टोटल सात कलर हैं। ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। ये देख लो।
तो इस तरीके से ये जो ऑटोमेटिक कलर वाली डोब लाइट है, ये काम करती है, आप देख सकते हो। उसके बाद जैसे कि अगर आपको सिंगल एक कलर यूज़ करना है इसके अंदर तो आपको उसी तरीके से ही बटन को ऑन करना पड़ेगा। जैसे मैंने बटन को बंद किया और अब मैं दोबारा से चालू करूँगा। अब हमारी लाल रंग की लाइट जल रही है। अब उसके बाद देखिए मैं बटन को फिर से बंद करूँगा और फिर देखते हैं कौन से कलर की लाइट जलेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हल्की हरे रंग की लाइट हमारी यहाँ पे जल रही है। अब उसके बाद ये देखिए फिर से मैं बटन को बंद करता हूँ, फिर से चालू करता हूँ, तो आप देख सकते हो अब नीली लाइट जल रही है। तो इस तरीके से आपको ना ऐसे बटन को दबा दबा के कलर को जैसे एक बार फिक्स रखना है तो इस तरीके से करना पड़ेगा। और ऐसे करते करते इसमें एक मोड और आ जाएगा जिससे इसके कलर चेंज होंगे। अब देखिए मैं इसको कर रहा हूँ इस तरीके से, तो यहाँ पे नीला आ गया है। उसके बाद फिर बंद कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो व्हाइट आ गया है। और फिर यहाँ से ऑन कर रहा हूँ तो यहाँ पे लाल आ गया और अब यहाँ पे ऑटोमेटिक वाला मोड आ गया है। तो यहाँ पे अब ऑटोमेटिक कलर चेंज हो रहे हैं, तो इसके अंदर हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से ये जो हमारी ऑटोमेटिक डोब लाइट है कलर वाली, ये काम करती है। इसके अंदर एक मोड तो ऐसा है कि ऑटोमेटिक ही हमारे कलर चेंज होंगे, बाकी अगर आपको मैनुअली एक कलर को चेंज करना है, जैसे नीला करना है, हरा करना है, तो आपको बटन से ही इसको करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये हमारी जो ऑटोमेटिक वाली डोब लाइट है काम करती है। दोनों की दोनों डोब लाइट मैंने आपको दिखा दिया कि सिंपल वाली के अंदर क्या है और ये जो ऑटोमेटिक वाली के अंदर क्या है। और इसके अंदर हमारे सात कलर जलते हैं, इसके अंदर सिर्फ हमारे तीन कलर ही काम करते हैं। अब हम बात करते हैं इसके प्राइस की कि ये लाइट का प्राइस कितना है। तो देखिए ये जो सिंपल वाली ये डोब लाइट है कलर वाली, ये मुझे मिली है तीस रुपए की, यहाँ की मार्केट की बात कर रहा हूँ। और ये वाली जो लाइट है ये मुझे मिली है पैंतीस रुपए पर पीस के हिसाब से। तो आपके अगर एरिया में ये वाली लाइटें मिल रही हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि इन दोनों लाइटों का प्राइस आपके मार्केट में क्या है। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।